दोस्तों नमस्कार। दोस्तों राजस्थान में चुनावी माहौल है और हम लोग आए दिन किसी न किसी नेता के काफिले देखते रहते हैं, लेकिन इस वीडियो को देख करके ऐसा लग रहा है कि ये काफिला किसी ऐसे राजनेता का है जो राजनेता सबसे ज्यादा लोकप्रिय है। हालांकि हम सब लोगों ने इस वीडियो को देखते ही यह अंदाजा लगा दिया होगा कि यह वीडियो किसी न किसी राजनेता के काफिले का है, लेकिन जिस तरीके से हम लोगों ने अंदाजा लगाया है, संभवतः उन नेताजी को यह अंदाजा नहीं होगा कि मैं जिस जगह पर जाऊंगा तो इतनी संख्या में लोग हमारे स्वागत के लिए आ जाएंगे, इस क्षेत्र के लोग इतना हमें चाहते हैं। दरअसल ये वीडियो राजस्थान के तारानगर विधानसभा का है, जहां से इस बार बीजेपी के प्रत्याशी हैं राजेंद्र राठौड़। राजेंद्र राठौड़ लगातार पूरे प्रदेश में लोकप्रिय नेता बनते जा रहे हैं। पिछली बार राजेंद्र राठौड़ चूरू विधानसभा क्षेत्र से चुनाव लड़े थे और वहां से विधायक बने थे। इस बार पार्टी ने उन्हें तारानगर के लिए टिकट दिया है और वहां की जिम्मेदारी दी है। राजेंद्र राठौड़ टिकट मिलने के बाद आज अपने विधानसभा क्षेत्र में अपने कार्यालय का उद्घाटन करने पहुंचे तो वहां पर राजेंद्र राठौड़ का पूरे विधानसभा क्षेत्र के लोगों ने इस तरीके से आदर सत्कार और स्वागत किया जैसे ये आज ही चुनाव जीत करके वापस अपने क्षेत्र में लौटे हो। लोगों का इस तरीके का हुजूम देख करके कहीं ना कहीं राजनीतिक गलियारों में ये चर्चाएं की जा रही है कि यहाँ पर जो है राजेंद्र राठौड़ का आम लोगों में जबरदस्त क्रेज है और अपने आप में किसी नेता का इतना बड़ा काफिला देखने को नहीं मिलता है जितना राजेंद्र राठौड़ का काफिला आज तारानगर में देखा गया। राजेंद्र राठौड़ जैसे ही अपने विधानसभा क्षेत्र में पहुंचे तो उनके सीमा में प्रवेश करते ही जगह जगह पर गांव ढाणियों में भी लोग उनके स्वागत के लिए आए और जैसे ही तारानगर में उन्होंने प्रवेश किया तो वहां पर लोगों ने राजेंद्र राठौड़ पर जमकर फूल बरसाए और उनके जोरदार नारे भी लगाए। दरअसल राजेंद्र राठौड़ अपनी बेबाक बातों से, अपनी बेबाक छवि से हमेशा अलग पहचान रखते हैं और राजेंद्र राठौड़ को लेकर पूरे प्रदेश भर में लगातार लोगों में क्रेज बढ़ता जा रहा है। और अगर राजेंद्र राठौड़ की बात करें तो ऐसा बताया जा रहा है कि राजेंद्र राठौड़ का सिर्फ शेखावाटी, जयपुर, मेवाड़ तक ही नहीं बल्कि पूरे राजस्थान में जबरदस्त क्रेज जो है वो बढ़ता जा रहा है। और आप देख सकते हैं कि तारानगर से जब उनको सीट डिक्लेयर हुई है उसके बाद से लगातार जो है लोग उनसे मिलने पहुंच रहे हैं और ऐसा बताया जा रहा है कि तारानगर में इस बार राजेंद्र राठौड़ को जबरदस्त तरीके से लोग चाहते भी हैं। और जब उनको वहां तारानगर पहुंचने की सूचना लोगों को मिली तो वहां पर एक भारी संख्या में हुजूम उमड़ गया। और आप देखिए कि किस तरीके का यहाँ नजारा जो है वो राजेंद्र राठौड़ के काफिले को हम सब लोगों को देखने को मिल रहा है।
तमाम प्रकार के काफिलों के खबरें हम लोग दिखाते हैं, लेकिन संभवतः ये किसी राजनेता के कार्यालय के उद्घाटन की पूरे प्रदेश की पहली ऐसी तस्वीर होगी जो अपने आप में, जिसका अंदाजा उन नेता को भी नहीं था कि इतनी संख्या में लोग वहां पर कार्यालय उद्घाटन कार्यक्रम में आ जाएंगे और इतना बड़ा एक शक्ति प्रदर्शन हो जाएगा। इससे कहीं ना कहीं पूरे प्रदेश में ये मैसेज गया है कि राजेंद्र राठौड़ को लेकर लोगों में जबरदस्त जो है वो उत्साह और क्रेज लगातार बढ़ता जा रहा है।